जैसिरी राम दोस्तों स्वागत आप सभी का ब्राइट इंस्पिरेशनल वाइब्स के ओनलाइन प्लेट फोरम पर दोस्तों मैं आपको ना ही लाइक ना ही सस्क्राइब और ना ही सेयर के लिए बोलूँगा बस आप सभी से आपी की सपलता के लिए वीडियो में बताए गए 10 रूल को जीवन में फोलो करनेके लिए रिक्वेश्ट करूंगा यह दस नियम एक भारत के महानवेक्ती रतन टाटाजी की जीवन से लिमें देखे गए है यह दस नियम हर एक सपल इनसान फोलो करता है में ये नियम खोलो परोगे क्योंकि आपके मम्मी पापा आपकी सफलता की राहे देख रहे हैं और सफल होने के लिए आपको आपकी आधते बदलने होगी मैं आपसे फिर से रिक्वेश्ट कर रहा हूँ क्योंकि वो इनसान आप है जो सफल होना चाहते हैं मोटिवेशनल वीडियोज को सर्च कर रहे हैं मेरे दोस्त अब आपको सर्च करने की नहीं सर्च में आने की जरूरत है रतन टाटा जी को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जो हम सभी को सफल होने की राहे दिखा रहे हैं अब चलते हैं बिना देरी की वे आदतों की ओर सबसे पहली आदत है श्वयम पर विश्वास रखना आपको कभी भी श्वयम का confidence डाउन नहीं होने देना है और श्वयम को हमेशा positive रखना है इसके बाद में दूसरी यादत है हमेशा सीखते रहना अगर आपको सफल बनना है तो ऐस सफलताओं से सीखना होगा ना की उनसे हार मान कर बेटता होगा और आगे बढ़ना होगा स्वयम को समय के साथ अपडेट करते रहना होगा स्वयम के ग्यान में बडोत रहते रहना होगा इसके बाद में next आदत है बड़ी सोच अगर बड़ा आदमी बनना है तो सोच बड़ी रखनी होगी आप भी बड़े आदमी बन सकते हो बस आपको जरूरत है बड़ा सोचने की इसके बाद में नेक्ष्ट आदत है विन्नमर सववाव आपको कभी भी गमंड नहीं करना है क्योंकि आपको जितना समय सपल होने में लगा है उतना समय गिरने में नहीं लगेगा नेक्स्ट आदत है किसी का बूरा नहीं सोचना अगर किसी का भला सोच सको तो सोचो पर किसी का बूरा नहीं सोचना नेक्स्ट आदत है रिस्क लेना आपकी लाइप में बहुत सारे इसे पॉइंट आएंगे वहाँ पर लगेगा कि यहाँ पर गोज़ ज़्यादा रिस्क है आगे बढ़ू या नहीं बढ़ू तो वहाँ बेजिज़क रिस्क लेना और आगे बढ़ना इसके बाद में नेट्ट आदत है मजबूती से टिके रहना आपकी लाइट में बहुत सारे अपोर डाउन आते रहेंगे पर आपको उनसे कभी हर नहीं माननी है एसे समय को मजबूती से ठेस करना है इसके बाद में नेट्ट आदत है आसपास के लोगों से जुड़े रहना हमेशा लोगों के साथ अच्छा विवार रखना है विनमर्ता रखनी है इसके बाद में है नेट्ट आदत है लोगों के साथ विश्वास के साथ जुड़े रहना विश्वास बनाना अगर काम्याब होना है तो किसी के साथ दोखा नहीं करना क्योंकि परकर्ति का एक नियम है जेसा करोगे वे साबरोगे इसके बाद में नेक्स्ट आदत है हमेशा पोजिटिव रहना नेगिटिविटी से बचना क्योंकि पोजिटिविटी हमेशा काम करने की उर्जा परदान करती है और नेगिटिविटी हमेशा आलस से परदान करती है मेरे दोस्त आई होप आप अब दूसरी जवे बठकना छोड़ गर अब खुद की सपलता की और कारिये करो दी अगर कभी भी डिमोटिवेट प्लिट रहे तो एक बार आप इस वीडियो को जरूर देखना बेट ओप लक मेरे दोस्त बढ़वान से दूआ है आपकी संगर्स को सपलता में परिवर्टिद करें आप सभी का दिल से दलिवाद देखना